नमस्ते। सो कैसे हैं आप सब? सो, आज हम बात करेंगे letter U और लेटर V दोनों के बारे में। देखिए यहाँ पे मैं आपको एक बात बोलना चाहूंगी, you letter को और V लेटर को समझना होगा तो इसके और भी कॉन्सेप्ट हैं। कभी-कभी आप शायद किसी और व्यक्ति से समझें तो उसका सोचने का नजरिया, उस चीज को देखने का नजरिया कुछ अलग होगा। तो समटाइम्स मेरा जो खुद का नजरिया, जब भी मैं आपके साथ कोई चीज शेयर करती हूँ तो वो मेरा नजरिया है, उस शब्दों को देखना, उस लेटर को देखना, मेरी वो समझ है उनके उनके साथ। तो डेफिनेटली हर एक व्यक्ति का एक नजरिया अलग-अलग होता है। तो आप भी अगर कुछ चाहते हैं खुद का पर्सपेक्टिव भी डालना तो डेफिनेटली आप कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। तो आज हम letter U और V के बारे में समझेंगे, उसके और भी डिफरेंट पर्सपेक्टिव हैं, बट एक जो कॉमन पर्सपेक्टिव है मैं उसके ऊपर आज बात करूंगी, क्योंकि ये रूटीन में आप लिखते हैं और आप एवरी डे आप ये चीजें शेयर करते हैं, आपको मालूम है। तो आज हम उस पर्सपेक्टिव को जानने की कोशिश करेंगे। My name is Inderjit Chawla and I am a certified graphologist, founder of Holistic Healing Institute. So समझते हैं हम letter U और V को। letter U है, इस तरह लिखा जाता है। आप बहुत तरह के यू लिखते होगे, आज हम उसकी बात ही नहीं करेंगे। और लेटर V, कई लोग इस तरह का V लिखते हैं, कई कैसा, उसकी आज बात नहीं करेंगे, क्योंकि देखिए अगर W लेटर बोलिए तो W लेटर में अपने आप में दो V आ जाते हैं, उसके ऊपर भी आज चर्चा नहीं होगी। मैं आपको एक चीज बता दूं, आप जब भी इंग्लिश लिखते हैं तो आप हर एक शब्द में आप इन दोनों चीजों को यूज करते हैं, आप इन दोनों चीजों को कनेक्ट करने के लिए यूज करते हैं दूसरों से। जब आप एक लेटर को दूसरे लेटर के साथ कनेक्ट करते हैं ना, तो आप इन दोनों यू और V को ही समझ जाते हैं। तो एक तो सिंपल सी चीज देखिए, ये जो letter U है ये फूलों के हार की तरह है, फूलों का हार सॉफ्ट होता है। तो आपकी जो भी आपकी कैरेक्टरिस्टिक हैं, चाहे आप किसी के रिश्ते में हो, चाहे आप बिजनेस कर रहे हो, तो आप या आपकी जो पब्लिक डीलिंग हो, तो ये अगर ये वाला कनेक्टर जब हम यूज करते हैं तो ये letter U है, ये सॉफ्टनेस को बताएगा, ये सॉफ्टनेस को बताता है।
और जो letter V है, अब यहाँ पे letter V में देखिए यहाँ पे क्या आ गया, एंगल आ गया, यहाँ पे एंगल आ गया, तो यहाँ पे एंगल क्या आ गया, साथ में शार्पनेस आ गई। तो मैंने अपनी पुरानी वीडियोस में बताया हुआ है आपको कि गार्लैंड कनेक्शन और एंगुलर कनेक्शंस पे हमने बहुत बात की है। तो यहाँ पे शार्पनेस आ गई, तो ये एक ये एंगुलर कनेक्शन भी आ गया। बट यहाँ पे जहाँ पे शार्पनेस आएगी वहां पे कोई भी व्यक्ति एनालिटिकल हो जाता है, ठीक है, ये चीजों को एनालाइज करने लग जाते हैं, एनालिटिकल बिहेवियर आ जाएगा यहाँ पे किसी भी व्यक्ति का। तो फिर अब इन दोनों में क्या समझ है? अभी देखिए अगर यू का लेटर है, कोई व्यक्ति यू लिख रहा है और वो यू को V लिख देता है, और कोई letter V लिखना चाहिए वहां पे यू लिखता है, तो यहाँ पे गड़बड़ होगी। एक्चुअल में क्या हमारी पर्सनैलिटी में चैलेंजेस क्यों आते हैं, हम क्यों अपसेट होते हैं, हमारी जो पर्सनैलिटी है उसका क्या मेन रोल है। कभी-कभी जब हम बिजनेस करते हैं तो वहां पे शार्पनेस जरूरी है, वहां पे शार्पनेस होना जरूरी है, लेकिन कहीं हमारा अपने बच्चे हैं या किसी से कुछ ऐसा रिश्ता है जहां पर हमको प्यार से बात करनी है। एक छोटा सा बच्चा है जो न्यू बॉर्न बेबी है, वो रो रहा है विदाउट रीजन भी, तो क्या अब हम भी उसके साथ उसको डांटने लग जाए, उसको तो उस डांट की समझ ही नहीं है, या हम उसके ऊपर हाथ उठा दें, छोटा सा बच्चा है, वहां पर तो हमें प्यार से ही बात करनी पड़ेगी ना, अरे ये क्या हो रहा है, समझ में नहीं आ रहा, बच्चे को क्या चाहिए। वहां पे तो अगर हम हमारे अंदर प्यार ही नहीं होगा तो हम उस व्यक्ति को जिस, जिसकी जुबान, जिसको पता ही नहीं है बच्चे को कि क्या बोलना है, समझ ही नहीं पाएंगे। तो वहां पे हमारे को गार्लैंड की जरूरत है। तो अगर आप यू को यू की तरह लिखते हो, सॉफ्टनेस की तरह, तो it means कि हर एक व्यक्ति में देखिए एक एनालिटिकल माइंडसेट भी होता है और एक इमोशंस भी होते हैं। हर एक व्यक्ति में फेमिन एनर्जी भी होती है और मैस्कुलिन एनर्जी भी होती है। तो ये जो आपकी फेमिन एनर्जी है वो यू बताता है। तो जहां पर आपको सॉफ्टनेस की जरूरत है तो जो letter U soft तरीके से लिखता है, मतलब गार्लैंड मैंने बताया राउंड शेप से, तो वो वहां पे सॉफ्टनेस दिखाएगा। और जहां पर आपको तर्क और वितर्क करने हैं, आपके बिजनेस में तर्क वितर्क करने हैं, वो वो लेटर बताता है V. V लेटर और भी बहुत कुछ बताता है, बट यहाँ पे आज हम उस पर नहीं जाएंगे। तो ये बताता है एंगुलर। तो अभी ऐसा तो नहीं है कोई मेरा आ, मैंने लाखों का बिजनेस करना है किसी के साथ, या करोड़ों का बिजनेस करना है, ओके आंख बंद करके बोल रही हूँ अरे अरे बिल्कुल तुम जो मर्जी करो, मुझे कुछ लेना देना नहीं, मुझे तुम पे ट्रस्ट है। अरे लाखों करोड़ों का मामला है, ठीक है, इवन हजारों के मामले में भी आपको ध्यान रखना चाहिए। तो वहां पे तो आप तर्क और वितर्क करेंगे, उस व्यक्ति से क्वेश्चनिंग करेंगे। अभी लेकिन अगर आपने वो तर्क वितर्क की जगह गार्लैंड डाल दिया तो आपके चैलेंजेस आएंगे।
तो ठीक है, तो मैं यही बता रही हूँ कि जो ये letter U है ये आपकी सॉफ्टनेस को बताता है और लेटर V are के आर्ग्यूमेंटेटिव नेचर को। ठीक है, अगर आपने इन दोनों में चेंजेस गड़बड़ कर दी, वी को यू की तरह कर दिया, यू तो वी की तरह, तो यू आर कंफ्यूज पर्सनैलिटी. आपको खुद ही समझ में नहीं लगेगा कि मुझे जहां पर तर्क वितर्क करना है वहां पे मैं तर्क वितर्क नहीं कर रहा, एनालिटिकल, और जहां पे आपको तर्क वितर्क करना ही नहीं है, दिमाग लगाना नहीं है, और वहां पे आप तर्क वितर्क कर रहे हो। तो ये हो गया हमारा letter U और V. ये तो बहुत डीप है यू और V. Again also V letter हमारे वैनिटी को भी बताता है। वैनिटी मतलब कि जो ग्रेस होती है, मतलब कि आपके अंदर का जो एक प्राइड होता है ना, उसको भी बताता है। वो बहुत डीप चला जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। तो मिलते हैं अब हम अगले वीडियो में। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिए। Thank you so much. God bless you.